आज है सत्रा जून दो हजार इक्यस मुरली कासार मीठे बच्चे तुम पारलोकिक बाप को यथार्थ रिती जानते हो इसलिए तुम्हे ही सच्चे प्रीत बुद्धी वा आस्तिक कहेंगे प्रश्ण बाप के किस कर्तव्य से सिद्ध होता है कि वह भक्तों का रक्षक है उत्तर सब भक्तों को रावन की जेल से छुडाना इन्सॉल्वेंट से सॉल्वेंट बनाना यहे एक बाप का ही कर्तव्य है जो पुराने भक्त हैं उन्हें ब्रामन बना कर देवता बना देना यही उनकी रक्षा है भक्तों का रक्षक आया है अपने सभी भक्तों को मुक्ती जीवन मुक्ती देने दाणा के लिए मुख्यसार पहला श्रीमत पर चलकर श्रेष्ट ते श्रेष्ट देवता बनना है सारे विश्व की सच्ची सच्ची रुहानी सेवा करनी है आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना में बाप का पूरा मददकार बनना है दूसरा आत्मा को सच्चा सोना बनाने के लिए एक बाप के सिवाए किसी भी देधारी को याद नहीं करना है पारलौकिक बाप से सच्ची सच्ची प्रीत रखनी है वर्दान अंतर मुखी बन अपने समय और संकल्पों की बचत करने वाले विघन जीत भवा कोई भी नई पावरफुल इन्वेंशन करते हैं तो अंडरग्राउंड करते हैं आप भी जितना अंतर मुखी अर्थार अंडरग्राउंड रहेंगे उतना वायू मंडल से बचाव हो जाएगा मनन शक्ती बढ़ेगी और माया के विघनों से भी सेफ हो जाएंगे बाहर मुखता में आते भी अंतर मुख, हर्शित मुख, आकर्शन मूरत रहो कर्म करते भी यह प्रैक्टिस करो तो समय की बचत होगी और सफलता भी अधिक अनुभव करेंगे स्लोगन बिमारी से घबराओ नहीं उसे दवाई रूपी फ्रूट खिलाकर विदाई दे दो ओम शांती स्लोगन बिमारी से बाद करेंगे